लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने Sexual Reproduction in Algae को स्टार्ट किया था, जिसमें हमने तीन टाइप का फ्यूजन उसमें देखा, आइसोगैमी, एनाइसोगैमी एंड ऊगैमी। ठीक है, ये हम कर चुके हैं। अब हम बात कर रहे थे लास्ट में उनके सेक्स ऑर्गन्स की। तो सेक्स ऑर्गन्स इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से सुनना। एल्गी के जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं they are unicellular and non jacketed होते हैं। नॉन जैकेटेड कह दें या हम कह दें जैकेटलेस, उनके बाहर प्रोटेक्टिव जैकेट नहीं होती है, नॉन जैकेटेड होते हैं और यूनिसेल्यूलर होते हैं। जबकि आप ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट में देखोगे तो उनके sex organ multi cellular and jacketed होते हैं। ध्यान देना, एल्गी क्योंकि सबसे प्रिमिटिव प्लांट है तो इसमें प्रिमिटिव कैरेक्टर्स हैं, इनके जो सेक्स ऑर्गन्स हैं वो यूनिसेल्यूलर एंड नॉन जैकेटेड है। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन आता है, और एक्सेप्शन किसका आता है बेटा? कारा। मैंने पहले भी कहा था कारा एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। तो कारा के केस में ध्यान रखना, कारा क्योंकि एक तो इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, हमने पहले भी पढ़ा, हाईली एडवांस्ड ऊगैमी शो करता है। कारा क्या शो करता है? हाईली एडवांस्ड ऊगैमी शो करता है, हाईली एडवांस्ड ऊगैमी। ये तो हम पहले पढ़ ही चुके हैं। इसके अलावा जितने भी थैलोफाइटा ग्रुप के मेंबर हैं, that means जितने भी एल्गी हैं, उन सभी एल्गी में से कारा जो है ये मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड है। कारा एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स में आ जाता है क्योंकि हर जगह ये एक्सेप्शन शो कर रहा है। एक तो हाईली एडवांस ऊगैमी शो करता है, जितने भी एल्गी हैं उनमें से सबसे कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है। और कॉम्प्लिकेशन कैसे है, एक कॉम्प्लिकेशन का पॉइंट आता है इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट सेक्स ऑर्गन्स। बाकी एल्गी में सेक्स ऑर्गन्स होते हैं यूनिसेल्यूलर एंड नॉन जैकेटेड, लेकिन बेटा कारा के सेक्स ऑर्गन होते हैं मल्टी सेल्यूलर एंड जैकेटेड। कारा के सेक्स ऑर्गन्स कैसे होते हैं? मल्टी सेल्यूलर एंड जैकेटेड होते हैं। तो ये चीज आप ध्यान रखना, ये एक एक्सेप्शन में आ जाता है क्योंकि बाकी जो एल्गी है वो यूनिसेल्यूलर और नॉन जैकेटेड है, लेकिन कारा के सेक्स ऑर्गन कैसे हैं बेटा? मल्टी सेल्यूलर एंड जैकेटेड है। बाकी हमने पहले भी पढ़ा था रेड एल्गी में ऊगैमस कंडीशन में कि मेल सेक्स ऑर्गन को हमने एंथेरिडिया कहा था और फीमेल सेक्स ऑर्गन को ऊगोनिया कहा था, लेकिन कारा के केस में मेल सेक्स ऑर्गन्स को हम बोलेंगे ग्लोब्यूल्स मेल सेक्स ऑर्गन को हम क्या बोलेंगे? ग्लोब्यूल। और फीमेल सेक्स ऑर्गन को हम बोलेंगे न्यूक्यूल। ध्यान देना, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मेल सेक्स ऑर्गन क्या कहलाएगा? ग्लोब्यूल। और फीमेल सेक्स ऑर्गन कहलाएगा न्यूक्यूल। अगर आप एल्गी की प्लांट बॉडी को ऑब्जर्व करो तो male sex organs lie towards lower side of the lie towards lower side of node of short branch. एक शॉर्ट ब्रांच के नोड के लोअर साइड में आपको देखने को मिलेगा, जबकि फीमेल सेक्स जो ऑर्गन्स होते हैं nucule, they lie towards upper side. ये मैं आपको डायग्राम में भी अभी दिखाने वाली हूँ। ट्वेल्थ का, अ, फर्स्ट चैप्टर के अंदर इसका डायग्राम दिया हुआ है, लेकिन हम वो यहाँ पे भी डिस्कस करेंगे क्योंकि कारा का लोकेशन हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। तो मैं बता दूं आपकी एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में दिया हुआ है। ये जो डायग्राम है ये किसका है? कारा का। हमने क्या कहा था, ये एक शॉर्ट ब्रांच है। इस शॉर्ट ब्रांच, ये नोडल सेगमेंट है क्योंकि ब्रांचेस अराइज हो रही है। इसके अपर साइड में तो फीमेल सेक्स ऑर्गन है। अपर साइड में क्या है? फीमेल सेक्स ऑर्गन ऊगोनियम। ये हमने फीमेल सेक्स ऑर्गन दिखाया है, ऊगोनियम दिखा दिया है। और लोअर साइड में क्या है? मेल सेक्स ऑर्गन एंथेरिडियम। इसमें ध्यान से देखो, इसके बाहर स्टेराइल जैकेट प्रेजेंट है और ये मल्टी सेलुलर है। कैसा है? Multi cellular. लेबलिंग में पूछ सकता है एग्जामिनर आपसे, ये डायग्राम दे देगा कि ये किसको शो करता है, ये किसको, तो ध्यान रखना है आपको। इसके अंदर female sex organ upper side में होता है और male sex organ inner side में होता है। ये चीज ध्यान रखना है। क्या कारा एक एक्सेप्शन है एल्गी में जिसके अंदर multi cellular and jacketed sex organ होते हैं। कैसे होते हैं? Multi cellular and jacketed sex organ. तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है बेटा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद एक पर्टिकुलरली एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, किसका? रेड एल्गी का। रेड एल्गी के केस में फीमेल सेक्स ऑर्गन को हम कहेंगे कार्पोगोनिया। तो तीन वर्ड यहाँ पर आए हैं, ऊगोनियम, न्यूक्यूल एंड कार्पोगोनियम। ध्यान से सुनना, ऊगोनियम तो हम जनरली फीमेल सेक्स ऑर्गन के लिए ऊगोनियम वर्ड यूज करते हैं, लेकिन वो सेक्स ऑर्गन अगर रेड एल्गी का है तो रेड एल्गी के केस में फीमेल सेक्स ऑर्गन के लिए हम क्या वर्ड यूज करेंगे? कार्पोगोनियम। लेकिन अगर कारा है तो कारा के केस में फीमेल सेक्स ऑर्गन के लिए क्या वर्ड यूज करेंगे? न्यूक्यूल। तो ये चीज आप ध्यान रखना। कारा एल्गी के केस में एक चीज और ध्यान रखना, कारा के केस में ये नीट में क्वेश्चन आ सकते हैं। इसके वॉल के अंदर कैल्शियम कार्बोनेट की डिपोजिशन होती है। इसकी वॉल में किसकी डिपोजिशन होती है? कैल्शियम कार्बोनेट की डिपोजिशन होती है, ठीक है। अब एक चीज देखो, हमने गैमीट्स के बारे में सोचा, गैमीट्स हमारे पास बन गए हैं। एक तरफ है हमारे पास मेल गैमीट, मेल के लिए हम ये सिंबल यूज करते हैं, और दूसरी तरफ है हमारे पास फीमेल गैमीट, फीमेल के लिए हम ये सिंबल यूज करते हैं। तो एक तरफ है हमारे पास मेल गैमीट और एक तरफ है फीमेल गैमीट। होता क्या है, ये दोनों गैमीट्स फ्यूज हो जाते हैं, फ्यूजन शो करते हैं, ठीक है। और फ्यूजन जब होगा तो फ्यूजन से क्या होगा बेटा, गैमीट्स है हमारे हैप्लॉइड, मेल गैमेट भी हैप्लॉइड है और फीमेल गैमेट भी हैप्लॉइड है। तो जब ये दोनों फ्यूज हो जाते हैं तो एक डिप्लॉइड स्ट्रक्चर बन जाती है जिसको हम कहते हैं जाइगोट, ठीक है। लेकिन एल्गी के केस में हमने क्या कहा, जैसे ही जाइगोट बनता है तो इस जाइगोट के अंदर मियोसिस हो जाएगा, क्योंकि इनके अंदर कैसी मियोसिस होती है, जाइगोटिक मियोसिस। और यही कारण था कि एल्गी के केस में कभी भी एम्ब्रियो स्टेज नहीं बनती है, ठीक है। इसलिए most of the algae haploid होते हैं, इनमें एम्ब्रियो स्टेज की फॉर्मेशन नहीं होती है। और इसमें जाइगोटिक मियोसिस कब होता है, meiosis occurs, meiosis occurs at the time of germination of zygote, at the time of germination of zygote, ठीक है। तो ये चीज मैंने आपको बता दी है। क्या बताया मैंने, इनके केस में क्या होता है, फ्यूजन ऑफ गैमीट्स होते हैं। और जब क्योंकि मेल गैमीट और फीमेल गैमीट कैसे हैं बेटा, हैप्लॉइड है, तो इनके फ्यूजन से एक डिप्लॉइड स्ट्रक्चर बनेगी जिसको हम बोलेंगे जाइगोट। जाइगोट जब जर्मिनेशन करना शुरू करता है तो उसमें जाइगोटिक मियोसिस हो जाता है, और जाइगोटिक मियोसिस होते ही फिर से स्ट्रक्चर कैसी आ जाएगी, हैप्लॉइड। तो एल्गी की लाइफ साइकिल में सिर्फ एक ही सेल डिप्लॉइड होती है जिसको हम कहते हैं जाइगोट, बाकी सारी सेल कैसी होती है, हैप्लॉइड होती है। अब मैं आपको एनसीईआरटी का एक इंपॉर्टेंट पार्ट बता रही हूं, और वो क्या है, पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट।
फर्टिलाइजेशन के बाद की जो डेवलपमेंट होती है, जैसे एंजियोस्पर्म्स में हम पढ़ते हैं आफ्टर फर्टिलाइजेशन क्या होता है बेटा, जाइगोट एम्ब्रियो में मॉडिफाई हो जाता है, ठीक है, ओव्यूल सीड में मॉडिफाई हो जाता है, ओवरी फ्रूट में मॉडिफाई होती है। तो वैसे ही पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट जो एल्गी में देखने को मिलती है वो सिर्फ रेड एल्गी में देखने को मिलती है, क्योंकि प्लांट्स एल्गी जो है मोस्ट प्रिमिटिव प्लांट है, तो इसका सबसे एडवांस्ड ग्रुप है रेड एल्गी। तो रेड एल्गी के केस में ही पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट हमें देखने को मिलती है, बाकी एल्गी में पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट नहीं होती है। अब इनमें होता क्या है, जैसे हमारे पास एक तरफ है मेल गैम-, मेल गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट मतलब एक ऐसी स्ट्रक्चर जिसके अंदर आगे जाकर के मेल गैमेट्स की फॉर्मेशन होगी, और दूसरी तरफ है फीमेल गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट, गैमेटो वर्ड मतलब गैमीट बनाने वाली, फाइट मतलब प्लांट, प्लांट का वो पार्ट जो गैमीट की फॉर्मेशन करेगा। तो इसने बनाए मेल गैमीट्स, इसके अंदर बने मेल गैमीट्स, और फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर फॉर्मेशन होगी फीमेल गैमेट की। दोनों ही कैसे हैं, हैप्लोइड, और गैमेटोफाइट भी आपका कैसा है, हैप्लोइड है। ये चीज आप ध्यान रखना। तो सबसे पहले ये दोनों क्या करते हैं, फर्टिलाइजेशन करते हैं, और फर्टिलाइजेशन होता है तो क्या बन जाता है, जाइगोट बन जाता है। कैसा, डिप्लॉयड जाइगोट की फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्या आता है, हमने कहा था इनके केस में पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट होती है। तो एसी दत्ता की जो बॉटनी की बुक है उसके अंदर आपको पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट मिल जाएगी, तो इसको ध्यान से देखना, मैं ध्यान से बता रही हूँ। जाइगोट बनने के बाद इनके केस में क्या होता है, सबसे पहले ये मॉडिफाई हो जाता है कार्पोस्पोरोफाइट, स्पोरोफिटिक फेज में मॉडिफाई हो जाता है क्योंकि ये डिप्लॉयड है, तो कार्पोस्पोरोफाइट में मॉडिफाई हो जाता है जो कि डिप्लॉयड होता है। फिर कार्पोस्पोरोफाइट में कार्पोस्पोर की फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है, कार्पोस्पोर की फॉर्मेशन हो जाती है। और जब ये कार्पोस्पोर जर्मिनेट होते हैं तो दे मॉडिफाई इनटू टेट्रास्पोरोफाइट। ये टेट्रास्पोरोफाइट की फॉर्मेशन करते हैं। टेट्रास्पोरोफाइट भी डिप्लॉयड होता है, अभी तक मियोसिस नहीं हुआ है। फिर टेट्रास्पोरोफाइट क्या करता है, मियोसिस। हमने पहले भी कहा था या तो टेट्रास्पोर्स की फॉर्मेशन एक मियोसिस से होती है या दो माइटोसिस से होती है, तो इनके केस में एक मियोसिस होता है और ये क्या बना लेते हैं, टेट्रास्पोर।
तो टेट्रास्पोर कैसे होते हैं? हैप्लोइड। और जब ये टेट्रास्पोर जर्मिनेट करते हैं बेटा, तो ये क्या बना लेंगे? गैमेटोफाइट बना लेंगे। क्या बना लेंगे? गैमेटोफाइट बना लेंगे। ठीक है, तो ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट है। बाकी में तो क्या होता है, जाइगोट जैसे ही जर्मिनेट करना शुरू करता है उसमें मियोसिस हो जाता है, लेकिन इनमें ऐसा नहीं होता है। इनके केस में पहले कार्पोस्पोरोफाइट बनता है, फिर कार्पोस्पोरोफाइट कार्पोस्पोर की फॉर्मेशन करता है, फिर जब कार्पोस्पोर जर्मिनेट करता है तो टेट्रास्पोरोफाइट बनता है, और जब टेट्रास्पोरोफाइट बन जाता है तो टेट्रास्पोरोफाइट के केस में मियोसिस होता है और वो हैप्लोइड टेट्रास्पोर बनाते हैं। और जब ये टेट्रास्पोर डिस्पर्स होते हैं तो ये बेटा फिर से मेल गैमेटोफाइट बना लेते हैं। ठीक है, तो ये है post fertilization development in red algae. ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान रखना। अब एक चीज और हम डिस्कस कर लेते हैं, that is chromosome number in algae. Chromosome number in algae, कि किस एल्गी में क्रोमोसोम नंबर कितना होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पॉरफायरा लिनियरिस की। तो पॉरफायरा लिनियरिस जो है, ये जो एल्गी है इसके अंदर मिनिमम नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, सबसे कम क्रोमोसोम है एल्गी के केस में, मिनिमम नंबर है। कितने क्रोमोसोम है इसके अंदर? हैप्लोइड कंटेंट है इसका टू। ठीक है, इसका मतलब इसके हैप्लोइड कंटेंट में दो क्रोमोसोम है, तो डिप्लॉइड में कितने हो जाएँगे? चार क्रोमोसोम हो जाएँगे। जबकि मैक्सिमम नंबर ऑफ क्रोमोसोम कौन से एल्गी में है? ये है आपका नेट्रियम डिजिटैलिस। इसके पास मैक्सिमम नंबर ऑफ क्रोमोसोम होता है, मैक्सिमम नंबर है क्रोमोसोम का, इसका हैप्लोइड कंटेंट है 592। ध्यान से देखना, पॉरफायरा, पॉरफायरा लीनियरिस जो है इसके केस में मिनिमम नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, इसका हैप्लोइड कंटेंट होता है टू, जबकि नेट्रियम डिजिटैलिस इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, इसके अंदर हैप्लोइड सेट ऑफ क्रोमोसोम होता है 592। ठीक है, एक और एक्सेप्शन मैं आपको बता देती हूँ, क्रोमोसोम नंबर हमारा हो चुका है। एक एल्गी है माइक्रोस्टीरियास, या फिर हम माइक्रोमोनास भी बोल देते हैं, माइक्रोमोनास। इनके केस में एक सेल में एक ही माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है। वैसे तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है बेटा? Power house of the cell होता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जितनी सेल एक्टिव होगी उतना माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर ज्यादा होगा। लेकिन माइक्रोस्टीरियाज या माइक्रोमोनाज में एक सेल में एक ही आपका क्या प्रेजेंट होता है? माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान रखना। अब हम बात करते हैं life cycle of algae. Last topic आज का डिस्कस कर लेते हैं। तो अब हम लास्टली डिस्कस कर रहे हैं लाइफ साइकिल ऑफ एल्गी। तो ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, दोबारा मैं एक बार आपको बता देती हूँ। एल्गी जो है वो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल एग्जिबिट करता है। कैसी लाइफ साइकिल एग्जिबिट करता है? हैप्लॉन्टिक। ठीक है, हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में क्या होता है कि इनका जो डोमिनेंट फोटोसिंथेटिक फेज है, वो फेज जो इनके केस में फोटोसिंथेसिस करता है वो कौन सा है? फ्री लिविंग गैमेटोफाइट है। कैसा है बेटा? फ्री लिविंग गैमेटोफाइट। क्योंकि इनकी हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है तो जाइगोट को छोड़कर बाकी सारी सेल्स कैसी होंगी? हैप्लॉइड होंगी। ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो हैप्लॉइड फेज को हम क्या कहते हैं? गैमेटोफाइट। तो वही इनका डोमिनेंट फेज है और वही फेज इनका कैसा है? फोटोसिंथेटिक है। Sporophytic generation that means diploid phase जो है, it is represented only by one celled zygote. Sporophytic generation को सिर्फ कौन रिप्रेजेंट करता है? वन सेल्ड जाइगोट रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, एक चीज ध्यान रखना, इनका जो स्पोरोफाइट है वो इंडिपेंडेंट नहीं है। इनका जो स्पोरोफाइट होता है वो गैमेटोफाइट के ऊपर डिपेंडेंट होता है। ये फ्री लिविंग एग्जिस्टेंस शो नहीं करता है। ये चीज ध्यान रखना, इनका जो स्पोरोफाइट है वो फ्री लिविंग एग्जिस्टेंस शो नहीं करता है। होता क्या है, स्पोरोफाइट एक सिंगल सेल से रिप्रेजेंट होता है जिसको हम कहते हैं जाइगोट। तो जाइगोट में मियोसिस होता है और इस मियोसिस के टाइप को हम क्या कहते हैं? Zygotic meiosis. जैसे ही मियोसिस होगा तो डिप्लॉइड से हैप्लॉइड कंडीशन बन जाएगी, तो इसके अंदर हैप्लॉइड स्पोर बन जाएँगे। फिर हैप्लॉइड स्पोर क्या करेंगे? माइटोटिकली डिवाइड करेंगे, मतलब जर्मिनेट करेंगे और जर्मिनेट करके नंबर ऑफ सेल्स बढ़ाएँगे तो ये बना लेंगे हैप्लॉइड गैमेटोफाइट। ठीक है, अब आता है कि कौन कौन से algae haplontic life cycle show करते हैं, क्योंकि इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी दिए हुए हैं, मैंने पहले भी डिस्कस किया था और एक्सेप्शन पे क्वेश्चन आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ज्यादातर जो एल्गी के जेनरा है वो तो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो करते हैं, जैसे कि वॉल्वॉक्स, स्पाइरोगाइरा और कुछ स्पीसीज क्लेमाइडोमोनास की।
कई बार एग्जामिनर कह देता है कि एल्गी की लाइफ साइकिल बनाओ, साइकिल बनानी है, तो आप इस तरीके से साइकिल को शो कर सकते हो। गैमेटोफाइट इनका डोमिनेंट फेज है, तो ये हैप्लॉइड फेज है इनका, तो यहाँ से हमने लाइफ साइकिल की शुरुआत की। तो गैमेटोफाइट ने सबसे पहले गैमीट की फॉर्मेशन की, दैट मीन्स गैमेटोजेनेसिस किया। गैमीट्स जैसे ही बन गए, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट, तो उन्होंने सिनगैमी शो किया। सिनगैमी मतलब फ्यूजन, Sexual Reproduction किया। जैसे ही मेल गैमेट और फीमेल गैमेट फ्यूज होते हैं, डिप्लॉयड जाइगोट की फॉर्मेशन हो जाती है। किसकी फॉर्मेशन हो जाती है? डिप्लॉयड जाइगोट की फॉर्मेशन हो जाती है बेटा। तो यहाँ पे आपका डिप्लॉयड जाइगोट बन जाता है। बाकी ये जैसे ही जाइगोट बनता है उसमें मियोसिस हो जाती है और मियोसिस होते ही हैप्लॉइड स्पोर बन जाते हैं। फिर ये स्पोर जर्मिनेट करते हैं और गैमेटोफाइट बना लेते हैं। तो इस तरीके से आपकी जो लाइफ साइकिल होती है वो रिपीट होती रहती है, ऐसे ही इनकी लाइफ साइकिल चलती रहती है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। एक्सेप्शंस की हम बात कर रहे थे, तो एक बार एक्सेप्शंस देख लेते हैं। तो एक्सेप्शंस में ध्यान से देखना, एक्टोकार्पस ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है, मैं पहले बता देती हूँ, इसमें से क्वेश्चन बन सकते हैं। एक्टोकार्पस जो एल्गी है, ब्राउन एल्गी, इसकी जो लाइफ साइकिल है वो हैप्लॉन्टिक नहीं है, ये हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो करता है, मतलब दोनों फेजेस मल्टी सेलुलर है। पॉलीसाइफोनिया जो है वो भी हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो करता है, कैल्प्स जो है वो भी हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो करता है। लेकिन फ्यूकस, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, फ्यूकस की लाइफ साइकिल कैसी है? डिप्लॉन्टिक। तो ये तो था आपका एनसीईआरटी का पार्ट। अब थोड़ा सा डिटेल में ले लेते हैं। हम कई बार हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल के बजाय ऐसे फेजेस भी हमें देखने को मिलते हैं, जैसे हमने कहा हैप्लोबायोन्टिक, बायोन्टिक मतलब बाई मतलब दो, या फिर इसको हम हैप्लोफेजिक भी कहते हैं। इसका मतलब इनके लाइफ में दो फेज नहीं है, इनके लाइफ में तीन फेजेस हैं, ठीक है। और इन तीन फेजेस में से दो फेज हैप्लोइड है और एक फेज डिप्लॉयड है, इसलिए हमने क्या वर्ड यूज किया? हैप्लोबायोटिक, कि हैप्लोइड फेज दो बार आ रहा है।